Hello guys, once again welcome back to my channel. आज का जो वीडियो है वो Hexadecimal-ToDecimal Conversions के रिलेटेड है। तो यहाँ पर मैं आपको डायरेक्टली एग्जांपल दिखाकर उसके द्वारा समझा दूंगा कि ये कन्वर्जेशन कैसे सॉल्व करना है। तो hexadecimal का बेस 16 होता है और उसमें सिंबल्स जो होते हैं वो 0 से लेकर 9 तक के न्यूमेरिकल एंड ए से लेकर एफ तक के अल्फ़ाबेटिकल होते हैं। एंड decimal का बेस 10 होता है एंड उसमें 0 से लेकर 9 तक के न्यूमेरिकल, अ, सिंबल्स होते हैं। अब जैसे ही हमने बाइनरी टू decimal में कन्वर्जेशन किया था एंड ऑक्टल टू decimal में कन्वर्जेशन किया था और उसमें जो भी मेथड अप्लाई की थी बिल्कुल वैसे की वैसे ही यहाँ Hexadecimal-ToDecimal में फॉलो होगी। अब जो डिजिट है उसको 16 रेस टू एन से मल्टीप्लाई करना है और सभी का समेशन लेना है। और एन की भी जो मेथड थी वो सेम है, लेकिन आपको कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैं यहाँ पर बता दूंगा। पहले क्या करना है आपको, hexadecimal वैल्यू यहाँ पर दी है A zero F nine point zero E B. तो जो ई, ई है, बी है, एफ है एंड ए है, उसकी जो डिजिट होते हैं 0 से लेकर 9, 9 के बाद 10, फिर 11, वैसे आपको 15 तक जाना है, F is equals to 15 तक, तो वो आप उसके सामने डिजिट लिख लो, ठीक है। उसके, उसके साथ आपको जो डिजिट मिला, फॉर एग्जांपल ए का 10 होता है, बी का इल-, अ, 11 होता है, वैसे एफ तक जाना है 15 तक, ठीक है। तो वो डिजिट आपने लिख दिए, उसका मल्टीप्लाई 16 रेस टू एन से करना है। तो यहाँ पर जो hexadecimal वैल्यू है उसमें पहले हमने पॉइंट फाइंड कर लिया। पॉइंट फाइंड कर देने के बाद हम पहले लेफ्ट साइड चलते हैं। तो लेफ्ट साइड जो 9 है उसका पावर हम n is equals to 0 consider करते हैं। फिर जो दूसरा नंबर है उसका जो पावर है वो n is equals to 1 consider करते हैं। फिर आगे वाला जो 0 है उसका n is equals to power हम कंपेयर करते हैं 2 से, एंड जो आखिरी a बचता है उसका पावर 3 से कंपेयर करते हैं। अब हम चलते हैं राइट साइड। राइट साइड में माइनस वन से स्टार्ट करनी है, ठीक है। बाइनरी में भी ऐसा था और ऑक्टल में भी ऐसा था, ठीक है। Hexadecimal-ToDecimal Conversion में भी यही फॉलो होगा। जो राइट साइड है 0 उसकी हम n is equals to minus one value power उसकी लेंगे, e है उसकी माइनस टू एंड b की माइनस थ्री। तो यहाँ पर अब क्या स्टेप होगा, तो हम अब आगे चल चलते हैं। पहले मैंने आपको समझा दिया कि स्टेप में कौन-कौन क्या होगा। तो जो a है उसकी वैल्यू 10 है और यहाँ पर n is equals to 3 आएगा, तो 10 इंटू सिक्सटीन रेस टू 3 होगा। फिर उसके बाद 0 है तो 0 इंटू सिक्सटीन स्क्वायर होगा। वैसे ही सारे के सारे डिजिट देख लेना। अगर कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट करना, मैं आपको जवाब दूंगा, अदरवाइज न्यू वीडियो पोस्ट कर दूंगा। तो यहाँ पर जो फर्स्ट स्टेप है वो आपको कंप्लीट कर देने के बाद सिंपल यहाँ पर मैथ्स अप्लाई करना है। और हाँ, सिक्सटीन रेस टू ज़ीरो करोगे तो किसी की भी आप पावर ज़ीरो करोगे तो आंसर वन होगा, ठीक है। इसलिए यहाँ पर सिक्सटीन रेस टू ज़ीरो तो आंसर वन, वन इंटू नाइन तो आंसर नाइन होगा। और फाइनली जो आपका समेशन करने के बाद आंसर होगा वो four one two zero nine point zero five seven four, ये decimal में होगा। आई होप गाइस कि मैं जो आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ वो आपको पता चल रहा होगा। और जो दूसरा एग्जाम्पल है वो E zero point six F hexadecimal है। Decimal में कन्वर्ट करना है तो पहला एफ एंड जो ई है उसकी हम न्यूमेरिकल वैल्यू फाइंड कर देते हैं। ई की फोर्टीन्थ होगी एंड एफ की फिफ्टींथ होगी, ठीक है। और सभी को सिक्सटीन रेस टू एन से मल्टीप्लाई करना है। अब एन कैसे फाइंड करना है आपको पता है, पॉइंट फाइंड करना है पहले hexadecimal वैल्यू में एंड लेफ्ट राइट साइड दोनों साइड आपको डिवाइड कर देना है। लेफ्ट साइड आप जो भी पॉइंट है उसकी लेफ्ट साइड तुरंत चलोगे तो n is equals to zero ले लेना, उसके बाद की वन लेना। ठीक वैसे ही हमें राइट साइड चलना है, पॉइंट के राइट साइड। पॉइंट के राइट साइड जो पहला डिजिट है उसकी n is equals to minus one power compare कर लेना। तो यहाँ पर आपने फर्स्ट स्टेप कंप्लीट कर देने के बाद बेसिक मैथ्स मैथ्स जो होती है वो आपको अप्लाई करनी है और उस सभी का सभी डिजिट का आपको समेशन करना है। तो फाइनल आंसर जो होता है वो two two four point four three three five nine decimal में होगा। और यहाँ पर मैंने आपको खुद से सॉल्व करने के लिए पांच एग्जाम्पल भी दिए हैं और उसके सामने decimal में उसके आंसर भी लिख दिए हैं। अगर कोई आंसर मैच नहीं हो रहा हो और आपको प्रॉब्लम हो रही है सॉल्व होने में तो मुझे कमेंट करना, तो मैं उसके सॉल्यूशन के रिगार्डिंग भी एक वीडियो पोस्ट कर दूंगा। और हाँ, एक बात और बता दूं कि जो बाइनरी टू decimal है, ऑक्टल टू decimal है and hexadecimal to decimal conversion है, उनमें सभी में एक ही कॉमन पैटर्न यूज होती है, लेकिन सभी में क्या अलग हो होता है। तो जो बाइनरी टू decimal है उसमें टू से मल्टीप्लाई करना है, two raise to n, n find करने की मेथड सभी में सेम है। ऑक्टल हो तो ऑक्टल में एट से आपको मल्टीप्लाई करना है और hexadecimal हो तो हेक्सा hexadecimal का बेस सिक्सटीन है, इसलिए वहाँ पर सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करना है। बाकी इन तीनों में कॉमन ही पैटर्न है, सब कुछ कॉमन है, ठीक है। आई होप गाइस कि मैंने जो आपको इस वीडियो में इन्फॉर्मेशन दी हो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching this video.